झारखंड के लातेहार जिले से मानवता को कलंकित करने वाली एक घटना सामने आई है। इसमें अस्पताल के कर्मचारियों ने अठारह हजार रुपए नेग के लिए पाँच घंटे तक एक महिला का प्रसव रोक दिया। आखिर में महिला के परिजनों ने कान की बाली निकाल कर दे दी। इसके बाद प्रसव कराया गया, लेकिन इतने समय में बच्चे की गर्भ में ही मौत हो चुकी थी। इस घटना के बाद महिला के परिजनों ने आरोपी नर्सिंग कर्मियों के खिलाफ पुलिस में तहरीर दी है। पुलिस ने इनके खिलाफ केस दर्ज कर लिया है। बता दें, मामला लातेहार जिले के हेरहंज प्रखंड मुख्यालय स्थित प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का है। यहां शनिवार को एक दलित समुदाय की महिला प्रसव के लिए आई थी। यहां दो नर्सों ने प्रसव से पहले नेक के तौर पर अठारह हजार रुपए की मांग की। महिला के परिजनों ने इतनी रकम दे पाने में असमर्थता जताई तो नर्सों ने प्रसव ही रोक दिया। आखिर में करीब पाँच घंटे बाद परिजनों ने नर्सों को कान की बाली निकाल कर दे दी। इसके बाद प्रसव कराया, लेकिन इतने समय में बच्चे की गर्भ में ही मौत हो चुकी थी। इसकी जानकारी होते हुए परिजनों ने अस्पताल में हंगामा खड़ा कर दिया। इसके बाद हरकत में आए अस्पताल प्रबंधन ने लोगों को समझा बुझाकर शांत कराया। पाँच घंटे तक दर्द से तड़पती रही महिला। परिजनों ने बताया कि प्रसव पीड़ा शुरू होने के बाद महिला को अस्पताल ले जाया गया था। वो दर्द से तड़प रही थी। बावजूद उसके लालच के वशीभूत अस्पताल के कर्मचारियों ने उसका प्रसव रोक दिया। परिजनों ने बताया कि यदि समय रहते प्रसव कराया गया तो उनके बच्चे की जान बच गई होती। हंगामे की सूचना पर प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी सुरेश राम और बीडीओ प्रदीप कुमार दास मौके पर पहुंचे। उन्होंने पीड़ित परिवार से बात करने के बाद दोनों नर्सों को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। उधर परिजनों की तहरीर पर पुलिस ने केस दर्ज किया है। दलित परिवार के साथ सरकारी अस्पताल में हुई इस शर्मनाक घटना को लेकर बीजेपी हमलावर है। हेरहंज प्रखंड पहुंचे बीजेपी नेता और प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल शाहदेव ने दोनों एएनएम पर आपराधिक मुकदमा दर्ज करने और उन्हें तत्काल सेवा से बर्खास्त करने की मांग की है। उन्होंने कहा, जिस प्रकार से एक दलित परिवार की बेटी का प्रसव केवल पैसों के लिए पाँच घंटे तक रोक दिया गया, ये बेहद गंभीर मामला है। उन्होंने मामले की न्यायिक जांच कराने की मांग की है।